मेरे घर के लिए कितना बड़ा Solar System सफिशिएंट रहेगा जिससे कि मेरा बिजली का बिल कम और कई कई केसेस में ज़ीरो हो सके। तो दोस्तों, आप में से कई लोगों ने हमें ये क्वेश्चन पूछा है। दोस्तों, सबसे पहले आप अपना बिजली का बिल निकालिए, उसमें देखिए कि भाई आपका एवरेज मंथली यूनिट कंजम्पशन कितना है, मतलब कि कितने यूनिट्स आपका एवरेज मंथली कंजम्पशन है। मिसाल के तौर पे 200 यूनिट या 300 यूनिट। तो आपका अगर मंथली कंजम्पशन 300 यूनिट है, उसे डिवाइड कीजिए 30 दिन से, यानी कि मंथ के 30 दिन, तो ऑन एन एवरेज आपका 10 यूनिट्स डेली कंजम्पशन निकलता है। तो इन 10 यूनिट्स को जनरेट करने के लिए आपको मिनिमम 2 से लेकर 3 किलोवाट का grid connect solar rooftop system लगवाना होगा। ऑन एन एवरेज 1 किलोवाट का सिस्टम 4 यूनिट्स जनरेट करता है, तो 2 किलोवाट वाला 8 यूनिट जनरेट करेगा, 3 किलोवाट वाला 12 unit on an average generate करके देगा। और आपने खुद ही कैलकुलेट किया है कि भाई आपका मंथली कंजम्पशन 300 यूनिट है, तो आप अगर 2 किलोवाट का सिस्टम लगवाएंगे तो आपका system 2 multiplied by 4 multiplied by 30, that is two four ज़ा एट, एट थ्री ज़ा twenty four, two hundred and forty units monthly generate करके देगा। उसी तरह अगर आप 3 किलोवाट का सिस्टम लगाते हैं तो 3 multiplied by 4 multiplied by 30, three four ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स, तीन सौ साठ यूनिट आपको मंथली जनरेट करेगा। इन बोथ द केसेस आपका बिजली का बिल कम और कई कई केसेस में ज़ीरो होना ही है। और हाँ, इसकी अंदाजन कीमत की अगर बात की जाए तो आज की डेट में एक 3 किलोवाट का सिस्टम आपको 2,20,000 से 2,50,000 के बीच में मिल जाएगा। और वहीं अगर हम गवर्नमेंट Subsidy की बात करें तो Central गवर्नमेंट की Subsidy 78,000 रुपये है और आपके उधर अगर State की Subsidy मिल रही है तो वो एडिशनल बोनस हो जाएगा। मिसाल के तौर पे आप अगर उत्तर प्रदेश में हैं तो वहाँ पे State की एडिशनल Subsidy 30,000 है, तो सेंटर की 78,000 प्लस State की 30,000, that comes to 1,08,000 rupees आपको Subsidy मिलेगी। तो मोटा मोटी आपकी एक्चुअल कॉस्ट कितनी हुई, 2.5 लाख रुपए में से आप 1 लाख रुपए Subsidy के निकाल लेंगे तो आपका जो इन्वेस्टमेंट है 1,50,000 के आसपास ही आएगा। और अच्छी बात यह है कि भाई इन सिस्टम्स को लगवाने के लिए बैंक लोन भी देती है। Issued in public interest by solarismypassion.